प्रश्च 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 अब हम आपर शब्दार्थ भी लिखेंगे उसके मीनिंग्स भी लिखेंगे थे देखो पहला क्या है? बच्चे, बच्चे, बच्चे मीस वार्ट, बालक, बच्चें कारत क्या है? बालक, बालक मीस चिल्डर रान, बालक मीस चिल्डर रान, ओके ना? बच्चे बालक चिल्डरन अब आगी आगी क्या दिया हैं वंदना मैंने बताया था वंदना को क्या कहते हैं वंदना वंदना प्रार्तना क्या कहते हैं प्रार्तना वंदना को हम क्या कहेंगे प्रार्तना प्रार्तना में स्वार्ट लेसन का नाम हैं बोलो प्रेयर प्रेयर करते हैं नाम हमने प्रेयर की ना उस लेसन में ओके वंदना प्रार्तना प्रेयर वंदना प्रार्तना प्रेयर आगे आगे क्या है नवाना ये क्या है नवाना नवाना means what जुकाना है ना किसको जुकाते हैं हेड को जुकाते, सिर को जुकाते ना, सिर को ऐसा जुकाते ना, हेड को जुकाते ना, ओके, नमस्कार करते समय, ओके, तो नवाना, जुकाना, जुकाना मीनस वाट, टू बाउ, टू बाउ, ओके, नवाना, जुकाना, टू बाउ, ओके, अब आगे, आगे क्या दिया है, समसार, समसार मीन्स वार्ट, बोलो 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 मैंने बताया था समसार, वार्ड, ओके, तो दुनिया, समसार का अर्थ क्या है, इंदी में, दुनिया, समसार मीन्स दुनिया, समसार, दुनिया, दुनिया मीन्स वार्ड, है न? समसार, दुनिया, वर्ल्ड अब आगे, क्या दिया है, धरती धरती मीन्स वाठ, हिंदी में बोलना है दरति का एरथ क्या है, भूमी क्या है, भूमी धरती मीन्स भूमी इंगलिश में कौन बताएगा यर्थ धर्थि means भूमी यर्थ धर्थी भूमी यर्थ और आगे वायु वायुक मैंने एक शब्द लिए कहा था कौण सा शब्द लिए कहा था air, air तो इंगलिश में है, हिंदी में, हवा, बोलो, हवा, वायू, हवा, means air, है ना, air, वायू, हवा, air, वायू, हवा, air, वायू, हवा, air, ओके, अब आगे, आगे क्या दिया है, Sada, Sada, Sada means always, हमेशा, Sadaiva, है ना, हमेशा, Sadaiva, okay, हमेशा, Sadaiva, है ना, Sada, हमेशा, always, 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 okay, always, okay, आगे, पुष्प, पुष्प, पुष्प means what, हम पुष्प है, हम पुष्प है, मेंश फूल, फूल, फूल means, flowers, क्या है, फ्लावर, यह हो गया हमरे meanings, है ना, बच्चे, बालक, चिल्डरण, वंदना, प्रार्तना, प्रेयर, नवाना, जुकाना, टूबव, सम्सार, दुनिया, वर्ड, धर्ति, भूमी, यर्थ, वायू, हवा, एर, सदा, हमेशा, आल्वेस, पुष्प, फूल, फ्लावर, पुष्प, फूल, फ्लावर, पुष्प, फूल, फ्लावर, यह है, हमारे मीनिंग्स, और भी थोड़े मीनिंग्स है, वो भी मैं आपको यहाँ पर लिखा के, दिखाता हूं, और हम इसको पढ़ेंगे, दोराएंगे, ओके, आगे क्या, आगे क्या दिया है, देश, देश मीनिंस वाट, देश, देश किसको कहिते, राश्ट्र, देश का अर्थ क्या राश्ट्र, देश का आर्थ क्या है राश्ट्र देश राश्ट्र मेंस नेशन ओके नेशन देश राश्ट्र नेशन ओके आगे शीश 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 मींस वाट मैंने बताया था शीश शीर शीश मींस सीर शीर मींस हेड़ क्या है हेड़ ओके शीश शीर हेड़ शीश सीर हेड़ आगे क्या है गुणा गुण का आर्थ क्या है गुण का आर्थ स्वभाव है स्वभाव गुण स्वभाव गुण स्वभाव गुण स्वभाव गुण स्वभाव गुण स्वभाव नेचर ओके नेचर गुणा स्वबाव नेचर अब आगे खूब कार्त बहुत जादा भी बोलते इसको क्या बोलते जादा खूब बहुत क्या दिया इंग्लिश में प्लेंटी आफ प्लेंटी आफ खूब बहुत प्लेंटी आफ आगे जल जल मीन्स वाट बच्चे लोग जल जल पानी जल मीन्स पानी इंग्लिश में वाटर इंग्लिश में वाटर जल पानी वाटर आगे धंग धंग मीन्स धंग तरीका बोलो तरीका प्रकार प्रकार भी कह सकते इसको धंग तरीका धंग तरीका मीन्स वे वे धंग तरीका वे आगे क्या दिया है पत्थ क्या है पत्थ मेंन्स पत्थ राह रस्त राह रस्ता क्या कह सकते इसको वे इसको भी वे कह सकते अब आगे अब आगे क्या दिया है प्यारे प्यारे means what मैंने बताया प्यारे means प्रिय प्यारे means प्रिय प्यारे प्रिय means dear Dear ओके देखे एक बार देश राष्ट्र नेशन शीश, सिर, हेड़, गुण, स्वभाव, नेचर, खूब, बहुत, प्लेंटी ओफ, जल, पानी, वाटर, धंग, तरीका, वे, पथ, राह, वे, प्यारे, प्रिय, डियर, ओके, बच्चे लोग, पेज नमबर 46 पर जो शब्दार्त और मेनिंग्स हैं, उसको आपको क्या करना है, कंटस्त करना है और पढ़ना भी है, अब अभ्यासकारी के तरफ हम जाएंगे, चोटा सा अभ्यासकारी है, उसको देखकर हमें क्या क्या करना है, तीन तीन बार लिखना है, चलो तो अभ्यासकारी के तरफ हम चलते हैं, तो अभ्यासकारी में हमें दिया हैं, इन शब्दों को पढ़िये और तीन तीन बार लिखे, read and write each word three times, read and write these words, how many times, three times, how many times, three times, क्या के दिया है, बच्चा, वंदना, शीश, धरती, जल, गुना, सधा, पथा, ओके, अब लिखना चालो करेंगे, ये क्या है, बच्चा, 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 सेकंड वन, वंदना, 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 third one शीष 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 next धरती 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 next जल जल यह क्या है? गुणा लिखो गुणा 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 ओके? यह? यह क्या है? सदा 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 लास्ट वर्ण पथा इस प्रकार यह तीन तीन बार हमने लिखा है बच्चा वंदना शीष धरती जल गुणा गुणा सदा पथा ओके? तो बच्चे लोग प्रेर यह लेसन और उसके मीनिंग्स उसका भाव और उसका अभ्यासकार यह भी हमने तोटली पूरा कर दिया आपको क्या करना है? इसके मीनिंग्स पढ़ने है और उसके साथ साथ आपको क्या करना है? इस पोयं को भी पढ़ना है मैंने जो बाते बताई उध्यान में रखकर अच्ची राहा पर जरना है God bless you all members ओके? हम अगले लेसन में मिलेंगे ओके? बाई बाई